आज आपके सामने ऐसा कोश्चन लेकर आने वाला हूँ जो 110% आपके एक्जाम में आने वाला है क्यूंकि railway ने विया इस कोश्चन को ये देख ले ना हमारे पास अगर मैं NTPC की बात करूँ तो NTPC 2021 में ही पूछा गया था 2022 में भी RPF में भी ये कोश्चन पूछे गए हैं ALP के अंदर भी और Group D के अंदर तो पूछे ही गए थे तो आप लोग इस चीज को याद रख ले ना railway 100% इस तरह के कोश्चन आपके एक्जाम में फसाने वाला है ताकि आप लोग फस जाओ लेकिन हम इसके पीछे की दो मिनट की एक ट 10 से जी सर तो मैंने क्या करा 2 को मैं इधर लिया हुँ 3 को मैं इधर लिया है जामने नंबरों को इंटर चेंज करा तो साइन भी मेरा क्या हो जाएगा चेंज हो गया इसी इसी तरह से अगर मेरे पास लिखा हुआ है A greater than है B से तो क्या मैं कह सकता हूँ B और A को अगर मैं change करूँगा तो मेरा जो sign है वो भी क्या हो जाएगा change. अगर आपको ये चीज याद है या clear है तो इसके बाद एक concept और समझते हैं ये तो हमारा हो गया बेसिक ये तो हमें बच्पन से पता है लेकिन इस class में हमें समझना क्या है अगर मेरे पास कोई भी question ऐसा आजाए जिसके अंदर आपके पास smaller than, smaller than, equal to, equal to और फिर से smaller than इस तरह स चार साइन एक साथ use हो रहे हैं तो right answer क्या आएगा priority हमारी होती है सबसे पहले इसकी, दूसरी होती है इसकी और तीसरी इसकी, अगर मेरे पास तीनों आते हैं तो right answer होगा पहले वाला, मतलब की smaller than, लेकिन अगर मेरे पास केवल दूसरा और तीसरा आएगा, अब answer क्या आने equal to और equal to, अब मेरा answer क्या आता, अब answer आता, less than equal to, यार सर यह है क्या समझ नहीं आया, question से समझते हैं एक second में, question देखें सारे के सारे, कह रहा है, क्या मेरा a f से greater than है, a से लेकर f तक मैं पहुचा, मैं यहां से यहां तक पहुचा, कौन कौन से sign आया मेरे बीच में, greater than, greater than equal to greater than, फिर से greater than, greater than equal to, equal to, और फिर मेरे पास आया है greater than, मैंने आपको बताया था, अगर मेरे पास तीनों सिंबल आते हैं, तो priority कौन से answer की है, sir मेरे पास greater than वाला क्या है का answer, मैंने answer में चेक करा, क्या greater than है, जी sir, तो यह मेरे पास क्या कर गया, follow, फिर मैंने देखा दूसरे में, c और g के बीच की अगर मैं बात करूँ, c मेरा यहाँ पर है, और g मेरा यहाँ पर है, इनके बीच में कौन-कौन से sign आया है, sir, पहले आया है greater than, फिर आया है equal to, फिर आया है मेरे पास greater than, और फिर मेरे पास आया है, फिर से greater than, equal to, भाई, यह greater than, equal to है, ठीक है, फिर मेर पर पास आया है greater than equal to तो right answer किया आईगा इस बार? भाई मैंने आपको बताया greater than, greater than equal to और equal to मैं. सबसे पहले priority किसी होती है? Sir greater than की. तो यहाँ पर right answer क्या बनेगा मेरा answer आता greater than तो option में मैंने देखा क्या greater than है नहीं sir यह तो greater than equal to दिया हुआ है तो यह क्या हो गया गलत हो गया तीसरा मैंने देखा a और g के बीच में a कहाँ पर है मेरा a मेरा है यहाँ पर और g मेरा है यहाँ पर अगर मैं इन दोनों के बीच में sign देखता हूँ तो greater than आया greater than आया equal to आया मेरे पास यहाँ पर greater than आया और greater than equal to आया answer क्या आना था यह sir आपने अभी अभी बताया greater than और इन सम्में priority देखूँ तो right answer मेरा आना था greater than क्या यहाँ पर है नहीं sir तो यह भी क्या हो गया गलत तो हमारा answer क्या है only first follow within second आपने answer दे दिया यह आपको अभी time लग रहा है जब मैं आपको समझा रहा हूँ लेकिन within second आपका क्या हो गया right answer अब एक question आप लोग समझना जो exam में actually पूछा जाता है question देखेंगे सारे के सारे मेरे पास यह question दिया हुआ है और यह question हमारे exam में पूछा जाएगा question देखो एक बाद कहारा है w और x को पकने मैंने कहा w कहांपर है sir w मेरा यहाँ पर है x रखूंगा और फिर बाद में w जब मैंने X को उठाकर इधर रखा, तो इसका sign भी तो change होगा, जी sir, अब इनके बीच में देख लो, मैंने पहले देखा इसको, फिर Q और S को देखेंगे, Q कहां पर है, sir Q यहां पर है, S यहां पर है, पहले क्या आना चाहिए, S, तो मैंने S यहां पर रखा, equal to तो क्या ही change हो अगर मैं X और W की बात करूँ, X और W के बीच में मेरे पास equal to आया है, greater than आया है, तो मेरा right answer क्या आएगा, sir हमारा right answer आजाएगा, greater than, क्या सही है, बिल्कुल सही है, S और Q के बीच में क्या आया है, S और Q के बीच में smaller than भी आया है, फिर मेरे पास equal to आया है, फिर मेरे पास greater than आया है और greater than जैसे ही मेरे पास यहाँ पर इस तरह से हो जाएगा या फिर इस तरह से आएगा तो हम कहेंगे एक साथ मूँ भी नहीं खुल सकता बंद भी नहीं हो सकता तो ऐसी तो कोई condition बनी नहीं सकती तो यह क्या हो जाएगा गलत तो मेरा right answer क्या जाएगा only first follow मतलब पहले वाला क्या करेगा follow clear हमने क्या करा इसको पहले left और right में रखना है तीसरा question देखें हमारे पास अगर मैं बात करूँ और प्याफ में ही पूछा गया था यह question अगर मैं और प्याफ की बात करूँ कह रहा है n और r भाई n और r को अगर मैं देखू यह question देखो मेरे पास क्या दिया हुआ है दो कथन दिये हुए है अगर मैं बात करता हूँ n और r की n बराबर है r के तो जहाँ पर n लिखा है उसकी जगा हम क्या लिख सकते है r लिख सकते है जी sir अब यहाँ पर condition देखे मेरे पास दिया हुआ है r greater than है l r कहाँ पर है sir r मेरा right में है l तो left में है ठीक है तो पहले तो मुझे sign change करने पड़ेंगे तो मेरे पास ही हो जाएगा l और r दूसरा मैंने देखा r और m r कहाँ पर है right में और m मेरा left में तो यह हो जाएगा m और r तो इसके sign change होंगे तो मेरे पास ही आएगा इस तरह से अब मैंने कहा इन दोनों के बीच में मेरे पास कौन-कौन से symbol आ रहे है check करो मैं जब symbol check करूँ less than आ रहा है मतलब की l और r के बीच में l और r के बीच में कौन-कौन सा आ रहा है या तो greater than आ रहा है या equal to answer क्या आना था सर answer आता greater than दिया हुआ क्या है less than तो यह क्या हो गया मेरा गलत हो गया दूसरा मैंने देखा m और r के बीच में m और r के बीच में मैंने देखा greater than greater than और equal to, greater than, greater than और equal to, answer क्या आएगा सर? answer आएगा greater than, मैंने देखा greater than है, इसका मतलब only second follow only second follow इसका क्या आजाता? right answer और question देख ले है का दा? भाई, और question देख ले हैं यह वाला देख लो, अगर मेरे से कह रहा है इन तीन options की बात करूँ तो तीन option क्या कह रहे हैं? चेक करेंगे फटावर्ट से, अगर मैं इसको देखूँ कह रहा है L और N, L कहां पर है मेरा फटावर्ट से चेक करके बताओ, अगर मैं L की बात करूँ, L मेरा यहाँ पर है और N कहां पर है, N मेरा यहाँ पर है ठीक है? L और N तो मेरे पास L और N की पोजिशन सही है जी सर, L और N की तो ठीक है फिर मैं देखा K और M K कहां पर है सर? K राइट में है और M मेरा लेफ्ट में, तो मेरे विया K राइट में आएगा और M मेरा लेफ्ट में जब मैं इने चेंज करूँगा तो SIGN IN के क्या हो जाएंगे? Change हो जाएंगे तीसरा मैंने देखा R और N को R मेरा लेफ्ट में ہے, N मेरा राइट में R मेरा लेफ्ट में है, N मेरा राइट में तो यहां पर आएगा R और N यह तो हम मैंने क्या करा? पहले इने Arrange करा arrange करने के बाद मुझे क्या देखना है L और N L और N के बीच में मेरे पास less than equal to फिर मेरे पास less than और फिर less than right answer क्या आएगा sir less than वाला आएगा सही है जी sir M और K के बीच में मैंने check करा M और K के बीच में मेरे पास आ रहा है less than और less than क्या मेरा सही है right answer जी sir, right answer आएगा less than R और N की अगर मैं बात करूँ R और N के अंदर less than आ रहा है फिर मेरा क्या आ रहा है मेरे पास फिर से आ रहा है less than अगर मैं चेक करूँगा, तो क्या मेरा less than है जी sir, तो इसका मतलब मेरे पास all follow बाइस सभी के सभी क्या करेंगे follow करेंगे, R और N की अगर मैं बात करूँ, तो मेरे पास less than आया M और K की बात करूँ, तो मेरे पास less than आया L और अगर मैं N की बात करूँ, तो मेरे पास फिर से less than इसका right answer आना था सभी के सभी क्या करके follow तो इसी तरह से हमारे पास question पूछे जाते है ये देख लेना सारे के सारे, तो ये आपके लिए क्या है, ये आपके लिए है home work सारे के सारे उमीद करता हूँ, आप लोगों को समझ आया होगा, बस आपको एक चीज समझ नीती क्या, आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रगना है, कभी भी हमारे पास इतने सारे साइन एक साथ आएंगे, तो सबसे पहले प्रियोर्टी है इसकी, दूसरी प्रियोर्टी है इसकी, और तीसरी है इसकी, तो right answer आप आसानी से दे पाओगे, तो मेरे पास home work वाला question जो है, उसका सभी के सभी, एक ट्राइ करना, ठीक है, और हाँ, जाने से पहले आपको पता है, रेलवे वाले बच्चों के लिए बहुती प्यारी सी चीज, टॉप तक आप पर आ रखी है, कौन सी, भाई रीजनिंग का crash course, मात प्राइस कितना है केवल इसका प्राइस है 299 रुपे, तो सारे के सारे enroll कर लेना, और enroll करने के साथ साथ, इसका अंसर जरूर देना तो, okay guys, thank you, take care, मिलते हैं फिर जाहिंच, जा भारत, लवी सभी को